आज हम photoshop में ब्लैक एंड वाइट इमेज को colorize करने की टेक्निक सीखने वाले हैं। तो ये मेरे पास एक ब्लैक एंड वाइट इमेज है जिसको हमने यहाँ पर colorize किया हुआ है। तो इसका हम सबसे पहले बिफोर एंड आफ्टर प्रीव्यू देख लेते हैं। तो ये इमेज हमारी बिफोर ऐसी थी और ये आफ्टर, ये बिफोर ये आफ्टर। तो इस टाइप से अपने ब्लैक एंड वाइट इमेज को colorize करने के लिए हम अपने एक ब्लैक एंड वाइट इमेज को यहाँ पर ओपन करेंगे जिसको हम colorize करना चाहते हैं। तो सेम इमेज को मैंने photoshop के अंदर ओपन किया हुआ है। इमेज photoshop के अंदर ओपन हो जाने के बाद सबसे पहला जो काम है, आपको चेक करना है कि आपका इमेज यहाँ पर आरजीबी मोड में है या ग्रे स्केल मोड में है। जिसके लिए आपको क्या करना है, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं आरजीबी एट बिट, या फिर आप मेनू बार में इमेज मेनू में जाएंगे, मोड, यहाँ पर मेरे केस में आरजीबी कलर्स दिखा रहे हैं। यदि आपके केस में ये ग्रे स्केल है तो ग्रे स्केल से आपको यहाँ पर करना है आरजीबी कलर। इसके बाद ही आपको अपने वर्क को आगे कंटिन्यू करना है। इसके बाद आप क्या करोगे, जो आपका बैकग्राउंड लेयर है उसको आप सबसे पहले तो रीनेम करके उसको नाम देंगे सब्जेक्ट। उसके बाद आपको लेयर पैनल में बॉटम में यहाँ पर क्लिक करना है क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में, जिसमें हम black and white adjustment layer को यहाँ पर एक्टिव करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, एक Reference Image को यहाँ पर इस डॉक्यूमेंट के अंदर प्लेस करवाना है, जिसके लिए आप मेनू बार में फाइल मेनू में जाएंगे, प्लेस एम्बेडेड, जो भी Reference Image को आप लेना चाहते हैं उसको यहाँ पर इंपोर्ट करवाएंगे, उसको स्केल डाउन करेंगे। तो मैंने ऑलरेडी एक Reference Image को यहाँ पर इंपोर्ट किया हुआ है और उस Reference Image के स्किन में से मैंने पांच शेड्स को यहाँ पर डिफाइन किया हुआ है, लाइट टू डार्क। तो इस इमेज को मैं यहाँ पर जूम कर देता हूँ। यहाँ इमेज को, डॉक्यूमेंट को जूम करने के लिए मैं यहाँ पर स्क्रॉलर की मदद ले रहा हूँ। स्क्रॉलर को अपनी तरफ खींचेंगे तो ये जूम आउट होगा और बाहर की तरफ स्क्रीन की तरफ आप ड्रैग करेंगे तो ये जूम इन होगा। इसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, स्क्रॉलर की मदद से आप अपने इमेज को, डॉक्यूमेंट को जूम इन जूम आउट कैसे कर सकते हैं, उसके लिए आपको कीबोर्ड में कंट्रोल की को होल्ड करके लेटर के को प्रेस करना है, या फिर मेनू बार में एडिट मेनू में आप जाएंगे, प्रेफरेंस, प्रेफरेंस में जाने के बाद यहाँ पर जनरल में क्लिक करेंगे, जिसका शॉर्ट कमांड आप देख पा रहे हैं कंट्रोल प्लस के। इसमें क्लिक करते ही इसका डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको टूल्स यहाँ पर क्लिक करना है। इसमें क्लिक करते ही जूम विद स्क्रॉल व्हील इस ऑप्शन को आपको टिक कर देना है। इसको टिक करते ही आपको एक काम ईजी हो जाएगा। यहाँ पर जैसे ही आप माउस के स्क्रॉलर को अंदर बाहर की तरफ ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो ये इमेज आपकी जूम इन जूम आउट होगी और माउस का पॉइंटर जहां पर होगा वहीं पर जूम इन जूम आउट होगा। आप जैसे देख पा रहे हैं माउस का पॉइंटर मेरा ईयर्स की तरफ है तो यहाँ पर जूम इन जूम आउट हो रहा है। अब जैसे मैं आईज या नोज की तरफ यहाँ पर माउस के पॉइंटर को रखता हूँ तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये यहाँ पर जूम इन जूम आउट हो रहा है। तो इसको मैं कंट्रोल की को होल्ड करके नंबर जीरो को प्रेस कर रहा हूँ और इसको मैं यहाँ पर जूम कर रहा हूँ ऐसे। तो ये हमारा Reference Image है यहाँ पर, जिसमें से मैंने लाइट टू डार्क शेड को यहाँ पर डिफाइन किया है। ये कैसे डिफाइन करना है, सिंपल है, आपको एक न्यू ब्लैंक लेयर लेना है। तो ये ब्लैक एंड व्हाइट लेयर के ऊपर आपको एक ब्लैंक लेयर लेना है, जिसके लिए आप लेयर पैनल में यहाँ पर क्लिक करेंगे क्रिएट अ न्यू लेयर। इसमें क्लिक करते ही एक न्यू लेयर आपका यहाँ पर डिफाइन हो जाएगा। इस लेयर को आप नाम दे सकते हैं शेड्स, और इसको रीनेम करने के बाद आपको टूल पैलेट में जाना है। यहाँ पर रेक्टेंगुलर मार्की टूल को सिलेक्ट करोगे।
सिंपल एक सिलेक्शन आप रेक्टेंगुलर मार्की टूल की मदद से ऐसे क्रिएट करोगे। इसके बाद लाइट टू डार्क शेड को हमें यहाँ डिफाइन करना है तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे टूल पैलेट में सेट फोरग्राउंड कलर। इसमें क्लिक करते ही कलर पिकर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ से कोई भी कलर को आप डिफाइन कर सकते हैं। तो ये करंट कलर हमारा फोरग्राउंड का यहाँ पर दिखा रहा है, लेकिन जो न्यू कलर हम डिफाइन कर रहे हैं वो यहाँ पर शो कर रहा है। नीचे करंट कलर जो अभी करंट में हमारा एक्टिव है, लेकिन जो न्यू कलर हम डिफाइन कर रहे हैं वो यहाँ पर हमें शो कर रहा है न्यू में। लेकिन कलर को हम यहाँ से डिफाइन नहीं करेंगे, हम कलर को डिफाइन करेंगे अपने Ref Image में से। तो Ref Image में से कलर को डिफाइन करने के लिए जैसे ही आप माउस के पॉइंटर को इस कलर पिकर वाले डायलॉग बॉक्स से बाहर की तरफ लेके जाएंगे तो ये आई ड्रॉपर वाला आइकन आपका एक्टिव हो जाएगा। तो ये आइकन जैसे ही एक्टिव हो जाए तो आपके Ref Image में से जो भी स्किन में लाइट शेड वाला एरिया है वहां से आप एक कलर को पिक करेंगे। तो इस कलर को मैंने ये नोज के पास से एक कलर को पिक कर लिया, सिंपल क्लिक किया है मैंने यहाँ। इसके बाद आपको क्या करना है, ओके में क्लिक करेंगे। ये सिलेक्शन हमारा अभी भी एक्टिव है। लेयर वन जो हमने आपको कहा था इसको रीनेम कर देना शेड नाम से। यहाँ पर उस कलर को जो हमने फोरग्राउंड कलर अभी डिफाइन किया है नोज वाला, उस कलर को फिल करोगे आप। ऑल्ट बैक स्पेस दबाएंगे यहाँ। इसके बाद सिलेक्शन टूल आपका अभी भी एक्टिव है, रेक्टेंगुलर मार्की टूल एक्टिव है। तो जैसे माउस के पॉइंटर को इस सिलेक्शन के अंदर आप लेके आएंगे तो ये मूव टूल जैसा आइकन आपको यहाँ पर दिखना शुरू हो जाएगा व्हाइट कलर का, और नीचे एक सिलेक्शन वाला आइकन भी आपको दिख रहा होगा। तो ये आइकन जैसे ही बन जाए इस सिलेक्शन को आप मूव कर सकते हैं किसी भी पॉइंट में। ये आप देख सकते हैं जैसे मैं यहाँ मूव कर रहा हूँ तो ये मूव हो रहा है, कंट्रोल जेड करते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, सिंपली इस सिलेक्शन को नीचे की तरफ ड्रैग करना है। तो मैं थोड़ा सा ड्रैग कर रहा हूँ इतना। इसके बाद आप शिफ्ट की को होल्ड करेंगे और इसको एकदम स्ट्रेट नीचे की तरफ ऐसे ड्रैग कर लेंगे। इतना मैंने कर लिया। इसके बाद इस शेड से थोड़ा सा डार्क शेड मैं यहाँ पर लूंगा स्किन से। तो सिंपल आपको यहाँ क्लिक करना है सेट फोरग्राउंड कलर, और यहाँ से मैं एक डार्क शेड को यहाँ पर डिफाइन कर रहा हूँ। तो ये कलर मैंने डिफाइन कर लिया, ओके में क्लिक करोगे, ऑल्ट बैक स्पेस। इसके बाद इस सिलेक्शन को नीचे की तरफ मैं ड्रैग कर रहा हूँ, शिफ्ट की को होल्ड करना है, थोड़ा सा नीचे शिफ्ट करने के बाद फिर शिफ्ट की को होल्ड करना है। इतना कर लिया मैंने। फिर यहाँ क्लिक करेंगे, अब थोड़ा सा और डार्क शेड हम देखेंगे यहाँ। इस कलर को मैंने लिया, ओके में क्लिक किया, ऑल्ट बैक स्पेस। इस सिलेक्शन को नीचे की तरफ आप ऐसे ड्रैग करोगे, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से आप एक थोड़ा सा और डार्क शेड आप यहाँ पर लेंगे। इस कलर को मैंने ले लिया, ओके में क्लिक करोगे, ऑल्ट बैक स्पेस। तो इस टाइप से आप शेड्स को यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। तो मैं इस लेयर को यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर कुछ शेड्स को डिफाइन किया हुआ है जो इस स्किन के हिसाब से मेरे ख्याल से अच्छा वर्क कर रहा है, तो जिसका आप हैश कोड भी यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इस प्रकार से आप अपने शेड्स को यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। तो ये मेरा Ref Image का ग्रुप है और इसमें ये हमारे शेड्स हैं जिसका हैश कोड भी है। तो इसकी लेयर विजिबिलिटी को मैं यहाँ ऑफ कर देता हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, इस डॉक्यूमेंट को मैं यहाँ पर फिट टू स्क्रीन कर रहा हूँ। कीबोर्ड में कंट्रोल की को होल्ड करके नंबर जीरो को प्रेस करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, कलर को फिल करना है। तो कलर को फिल करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल जो भी हमें कलर जहां पर भी फिल करना है, जैसे कोट को हमें यहाँ पर अलग कलर से फिल करना है तो क्या करना पड़ेगा, कोट का एक सिलेक्शन हमें यहाँ डिफाइन करना पड़ेगा, सिंपल है, और फेस के सिलेक्शन को यहाँ पर डिफाइन करना पड़ेगा। उसके बाद इसमें हम जो हमने यहाँ पर शेड्स डिफाइन किए थे उस शेड्स को हम यहाँ पर इसके फेस में अप्लाई करेंगे। हैंड्स में भी सेम शेड्स को हम अप्लाई करेंगे। फिर जो हेयर है इसका हम एक सिलेक्शन क्रिएट करेंगे और उसमें कलर को फिल करेंगे। सिलेक्शन बनाना इसलिए जरूरी है, अदरवाइज क्या होगा, सिलेक्शन आप नहीं बनाएंगे तो आपके photoshop एप्लीकेशन को नहीं पता होगा कि कलर को कहाँ फिल करना है, तो वो क्या करेगा, सिंपल पूरे डॉक्यूमेंट के ऊपर कलर को फिल कर देगा। लेकिन सिलेक्शन आप डिफाइन करेंगे तो हम उसको एक कमांड दे देंगे, उसको बता देंगे कि इतने एरिया में ही आपको कलर को फिल करना है। तो सिलेक्शन को क्रिएट करने के लिए आप किसी भी सिलेक्शन टूल की मदद ले सकते हैं। जैसे कि टूल पैलेट में आप जाएंगे, लेसो टूल हो गया, तो लेसो टूल की मदद से आप यहाँ पर ऐसे एक सिलेक्शन यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। लेकिन ये है हमारा रफ सिलेक्शन। सिलेक्शन को रिफाइन करने के लिए, अच्छा सिलेक्शन क्रिएट करने के लिए आप पेन टूल की मदद ले सकते हैं, जिसकी मदद से ये सिलेक्शन बहुत ही रिफाइन आएगा। तो पेन टूल की मदद से मैंने ऑलरेडी इसके डिफरेंट पार्ट के यहाँ पर सिलेक्शन को डिफाइन किया हुआ है। तो ये पाथ में यदि आप चेक करेंगे तो यहाँ पर मैंने डिफरेंट पार्ट्स के यहाँ पर सिलेक्शन को क्रिएट किया है और उन पाथ को मैंने यहाँ पर नाम दिया है और इसको एज अ चैनल भी मैंने यहाँ पर सेव किया हुआ है। एज अ सिलेक्शन इसको अल्फा चैनल मैंने यहाँ पर सेव किया हुआ है। तो इसके बाद आपको क्या करना है, ये आरजीबी वाले चैनल को मैं यहाँ सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद लेयर पैनल में हम चलेंगे और ये जो ब्लैक एंड व्हाइट वाला आपका जो लेयर है, इस लेयर के ऊपर हम एक न्यू सॉलिड कलर वाले adjustment layer को लेंगे। लेकिन उसके पहले ये जो बैकग्राउंड है, इस बैकग्राउंड का मैं एक सिलेक्शन यहाँ पर डिफाइन करूंगा। तो मैंने ऑलरेडी बैकग्राउंड के सिलेक्शन को सेव किया हुआ है, जैसे मैंने बताया आपको। यहाँ पाथ में भी आप देख सकते हैं फुल बॉडी पाथ, जैसे ये मैंने नाम दिया हुआ है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बैकग्राउंड। तो ये बैकग्राउंड नाम से मैंने सिलेक्शन को सेव किया हुआ है। तो लेयर पैनल में हम वापस चलते हैं और बैकग्राउंड वाले सिलेक्शन को मैं यहाँ पर लोड करूंगा। तो उसको लोड करने के लिए हमें क्या करना है, सिलेक्ट मेनू में आपको जाना है, लोड सिलेक्शन, और यहाँ पर डॉक्यूमेंट का नाम आपको शो करेगा और यहाँ पर चैनल में बैकग्राउंड, इसको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। ओके में क्लिक करेंगे तो ये सिलेक्शन मेरा यहाँ पर एक्टिव हो गया। इसके बाद मैं सॉलिड कलर को यहाँ पर फिल करूंगा, जिसके लिए आपको क्या करना है, लेयर पैनल में यहाँ पर क्लिक करना है क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में जिसमें सॉलिड कलर, यहाँ पर क्लिक करते ही कलर पिकर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें एक हैश कोड को आपको यहाँ पर टाइप करना है। तो ये हैश कोड मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया eight A three F double zero. Okay में आप क्लिक करेंगे और इसके ब्लेंड मोड को आपको यहाँ पर चेंज करना है। इसको आपको करना है कलर और इसकी ऑपेसिटी को मैं यहाँ पर थोड़ा सा डाउन करूंगा, तो इसको मैं 50% ले रहा हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके फेस के सिलेक्शन को हम यहाँ पर लोड करेंगे। तो इसके फेस के सिलेक्शन को लोड करने के लिए वंस अगेन हम सिलेक्ट मेनू में जाएंगे, लोड सिलेक्शन, और यहाँ से फेस वाला जो मेरा अल्फा चैनल है उसको मैं यहाँ सेलेक्ट करूंगा। ओके में क्लिक करेंगे ये मैं इसलिए कर पा रहा हूँ यहाँ पर क्योंकि मैंने इन सिलेक्शन को ऑलरेडी पहले से सेव किया हुआ है, लेकिन आपके केस में ऐसा नहीं होगा, आपको मैनुअली इन सिलेक्शन को यहाँ पर डिफाइन करना पड़ेगा। तो ये सिलेक्शन मैंने ऑलरेडी सेव किया था, इसलिए ईजिली मैं इन सिलेक्शन को यहाँ पर लोड कर पा रहा हूँ। तो ये जब फेस का सिलेक्शन आप क्रिएट कर लो, इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो शेड्स हमने डिफाइन किया था स्किन का Reference Image वाले लेयर की लेयर विजिबिलिटी को मैं यहाँ पर ऑन कर रहा हूँ और सिंपल हम यहाँ पर क्लिक करेंगे क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में, जिसमें आपको ग्रेडियंट मैप इस adjustment layer को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। इसको सिलेक्ट करते ही इसकी प्रॉपर्टीज वाला पैनल आपके सामने एक्टिव हो जाएगा। यदि एक्टिव नहीं होता है तो विंडोज मेनू में आपको जाना है प्रॉपर्टीज, यहाँ क्लिक करेंगे तो प्रॉपर्टीज वाला पैनल एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है click to edit the gradient, लेकिन उसके पहले आपको इधर पे क्लिक करना है लेयर थंबनेल में। ये हमारा यहाँ पर अभी क्या सिलेक्ट है, लेयर मास्क थंबनेल। आपको यहाँ पर क्लिक करना है लेयर थंबनेल में। उसके बाद प्रॉपर्टीज वाले पैनल में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे click to edit the gradient. इसमें क्लिक करते ही ग्रेडियंट एडिटर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें बेसिक में हमारा ये वाला यहाँ पर ग्रेडियंट सिलेक्ट है, फोरग्राउंड टू बैकग्राउंड। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो पहला स्टॉप आपको यहाँ पे दिख रहा है और जो लास्ट स्टॉप दिख रहा है, इसके कलर को हम यहाँ पर डिफाइन करेंगे। तो सबसे पहले कलर स्टॉप हमारा जो फर्स्ट वाला है इसको आपको सिलेक्ट करना है और ये जो नीचे कलर आपको दिख रहा है यहाँ पर आप क्लिक करोगे। इसमें क्लिक करते ही कलर पिकर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा और जैसे माउस के पॉइंटर को आप बाहर की तरफ लेके जाएंगे तो ये आई ड्रॉपर वाला आइकन आपका एक्टिव होगा और ये जो डार्क शेड है नीचे वाला, इसको आपको सिलेक्ट करना है यहाँ ओके में क्लिक करोगे। इसके बाद एक स्टॉप को हम यहाँ पर ऐड करेंगे। तो जैसे मैं माउस के पॉइंटर को यहाँ पर लेके जा रहा हूँ तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ भी दिखा रहा है क्लिक टू ऐड स्टॉप। तो सिंपली मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ। तो जैसे मैंने क्लिक किया तो इसका लोकेशन 21 दिखा रहा है, तो इसको हमें यहाँ पर करना है 25। 25 मैंने करके एंटर कर दिया तो मेरे को दोबारा से यहाँ क्लिक करना पड़ेगा click to edit the gradient. तो ये वापस से ग्रेडियंट एडिटर का डायलॉग बॉक्स हमारे सामने ओपन हो गया। तो ये जो हमारा सेकंड नंबर का स्टॉप था 25 लोकेशन है इसका, इसके कलर को हम यहाँ चेंज करेंगे। तो यहाँ पर change colour of selected stop यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ से डार्क टू लाइट हम यहाँ पर जा रहे हैं। तो ये जो सेकंड लास्ट नंबर का जो शेड है इसको मैं यहाँ पिक कर रहा हूँ, ओके में क्लिक करेंगे। इसके बाद एक स्टॉप को हमें यहाँ ऐड करना है, click to add a stop और इसका लोकेशन 50 आप रखोगे और कलर में आप यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको क्लिक करना है थर्ड नंबर का, नीचे से थर्ड नंबर, इसको हमने सेलेक्ट किया, ओके में क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर मैंने क्लिक किया, एक स्टॉप को मैंने ऐड किया यहाँ पर, इसके लोकेशन को 75 रखना है हमें यहाँ पर और यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ कलर को चेंज करने के लिए और यहाँ से जो टॉप से सेकंड नंबर का है और बॉटम से फोर्थ वन यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। इस शेड को मैंने ले लिया और इसके बाद फाइनल स्टॉप तो हमारे ऑलरेडी है यहाँ पर, तो इस स्टॉप को मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया और यहाँ कलर में हम क्लिक कर रहे हैं, लोकेशन 100 है इसका। यहाँ पर क्लिक करते ही ये कलर पिकर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन होगा और ये जो लाइट वाला शेड है इसे आपको सिलेक्ट करना है। ओके में क्लिक करेंगे, ओके में क्लिक करेंगे।
तो ये शेड कुछ इस प्रकार का हमें दिखा रहा है, थोड़ा वियर्ड दिख रहा है, डोंट वरी। अब ये जो शेड फॉर स्किन वाला हमारा ग्रुप है, मेरे केस में, आपके केस में जिस भी लेयर में आपने बनाया होगा और जिस भी ग्रुप में आपने डाला होगा उसकी लेयर विजिबिलिटी को आप ऑफ कर सकते हैं या फिर इस लेयर को, इस ग्रुप को आप डिलीट कर सकते हैं। तो मैं इसको फिलहाल यहाँ पर ऑफ कर रहा हूँ और ये जो हमारा ग्रेडियंट मैप वन वाला जो लेयर है इसको मैं वंस अगेन यहाँ सिलेक्ट कर रहा हूँ और इसके ब्लेंड मोड को मैं यहाँ पर चेंज करूंगा। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ और इसको हम करेंगे कलर। अभी भी ये कुछ ठीक हमें यहाँ पर नहीं लग रहा है। तो आपको क्या करना है, सिंपली सबसे पहले तो आप ये जो लेयर्स हैं इनको आप यहाँ पर रीनेम कर दो। ये जो कलर फिल है हमारा बैकग्राउंड का, इसको हम यहाँ पर रीनेम करेंगे। तो इसको मैं नाम दे देता हूँ बीजी और ये जो ग्रेडियंट मैप वाला हमारा लेयर है इसको मैं नाम दे देता हूँ फेस। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो फेस वाला आपका लेयर है, ठीक है, इधर पे आप राइट क्लिक करोगे, ब्लेंडिंग ऑप्शन, ब्लेंडिंग ऑप्शन में क्लिक करते ही इसका डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब हमारा जो सारा काम है अंडरलाइंग लेयर में ब्लैक और व्हाइट पॉइंट में हम सारा वर्क करेंगे। तो अंडरलाइंग लेयर में ये जो शेडो वाला ब्लैक पॉइंट है इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पर ड्रैग कर रहा हूँ ऐसे, और इतना ड्रैग करने के बाद इस ब्लैक पॉइंट को मैं यहाँ ब्रेक कर रहा हूँ, ऑल्ट की को मैं यहाँ प्रेस कर रहा हूँ और इस ट्रायंगल के ऊपर लेफ्ट क्लिक को मैं दबा रहा हूँ, तो ये ब्रेक हो गया। अब ये जो राइट साइड वाला ब्लैक ट्रायंगल है इसको मैं ऐसे ड्रैग कर रहा हूँ यहाँ, इतना मैंने ले लिया। अब ये जो व्हाइट ट्रायंगल है इसको हम राइट टू लेफ्ट की तरफ ऐसे लेके आएंगे। अब इसको भी आपको ब्रेक करना है, ऑल्ट की को प्रेस करूंगा, ये ब्रेक हो गया। इसको हम ऐसे ड्रैग कर रहे हैं यहाँ, इतना मैंने कर लिया। तो यहाँ पर आप डिफरेंस देख पा रहे होंगे, इसका प्रीव्यू ऑन ऑफ करके आपको दिखा देता हूँ। ये बिफोर ऐसा था, ये आफ्टर, तो डिफरेंस आप देख पा रहे होंगे। तो ओके में हम क्लिक करेंगे यहाँ। इसके बाद आपको क्या करना है, ये हैंड का एरिया है हमारा, इसको भी हमें यहाँ पर डिफाइन करना है। तो सेम शेड्स को हम यहाँ पर लेंगे। तो क्या करना है, ये जो फेस वाला जो हमारा adjustment layer है इसी का मैं एक डुप्लीकेट कॉपी ले रहा हूँ, जिसके लिए आपको क्या करना है, फेस वाले लेयर को आप सिलेक्ट करो, कीबोर्ड में कंट्रोल की को होल्ड करके लेटर जे को प्रेस करना है और इस लेयर को मैं यहाँ पर सबसे पहले रीनेम कर देता हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके लेयर मास्क थंबनेल को आप सिलेक्ट कर लो और इसमें हम ब्लैक कलर को फिल करेंगे। ब्लैक कलर को फिल करते ही इसमें पूरा जो भी इफेक्ट था वो हाइड हो गया है। इसके बाद आपको क्या करना है, हैंड वाला माना जो हैंड का सिलेक्शन आपको यहाँ पर डिफाइन करना है, तो हैंड के सिलेक्शन को डिफाइन करने के लिए जो सिलेक्शन मैंने ऑलरेडी सेव किया हुआ है उसको मैं यहाँ पर लोड करूंगा। तो सिलेक्ट मेनू में हम जाएंगे, लोड सिलेक्शन और चैनल में यहाँ पर आपका हैंड, इसको सिलेक्ट करोगे आप, ओके में क्लिक करना है, तो ये हैंड का सिलेक्शन यहाँ डिफाइन हो गया। इसके बाद ये जो लेयर मास्क थंबनेल था इसको मैंने ब्लैक कलर से फिल किया था, यहाँ पर मैं अब व्हाइट कलर से इसको फिल करूंगा। ये सिलेक्शन में मैं व्हाइट कलर को फिल करूंगा, जिसके लिए मेरा जो फोरग्राउंड कलर मेरे केस में दिखा रहा है व्हाइट कलर दिखा रहा है। यदि आपको ये ब्लैक एंड व्हाइट यहाँ पर शो नहीं कर रहा है फोरग्राउंड और बैकग्राउंड कलर, कीबोर्ड में आप लेटर डी को प्रेस करोगे, उसके बाद लेटर एक्स को आप दबाएंगे तो ये कलर आपके स्वैप होंगे यहाँ। तो मेरा फोरग्राउंड कलर यहाँ पर व्हाइट है, तो जिसके लिए मैं क्या करूंगा यहाँ पर ऑल्ट बैक स्पेस। यदि फोरग्राउंड कलर आपका ब्लैक होता और बैकग्राउंड व्हाइट होता तो कंट्रोल बैक स्पेस, क्योंकि हमें इस सिलेक्शन में व्हाइट कलर को फिल करना है इस लेयर मास्क थंबनेल में। तो मैं एक्स कर रहा हूँ और ऑल्ट बैक स्पेस, तो ये कलर हमारे यहाँ फिल हो गया। इस सिलेक्शन को हम यहाँ डीसिलेक्ट करेंगे, इस सिलेक्शन के ऊपर मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ, डीसिलेक्ट। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके कोट के कलर को हम यहाँ डिफाइन करेंगे। तो आपको क्या करना है, वंस अगेन इस कोट के सिलेक्शन को आपको यहाँ पर एक्टिव करना है। सिलेक्ट मेनू में आप जाएँगे, लोड सिलेक्शन और चैनल में यहाँ पर हम देखते हैं कहाँ पर कोट है। ये हमारा कोट है, इसको सिलेक्ट करोगे, ओके में क्लिक करना है। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में, जिसमें हम सॉलिड कलर इसमें क्लिक करते ही इसका डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक कलर कोड टाइप करना है या जो भी कलर आप लेना चाहते हैं वो कलर आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं ऐसे। तो यहाँ पर मैं एक कलर कोड को टाइप कर रहा हूँ। तो ये कलर कोड आप यहाँ पर देख पा रहे हैं zero six one five two E. Okay में क्लिक करना है। इसके बाद इसके ब्लेंड मोड को आपको चेंज करना है, यहाँ पर इसको आप करेंगे कलर। इसके बाद हमारा क्या बचता है, ये जो हमारा स्टिक है इसको भी हम यहाँ डिफाइन करेंगे। हेयर्स को डिफाइन करना है, मुस्टैच को फिक्स करना है, आईब्रोज। तो हम सबसे पहले हेयर्स को यहाँ पर देख लेते हैं। तो आपको क्या करना है, सिलेक्ट मेनू में जाना है, लोड सिलेक्शन, और यहाँ पर चैनल में हेयर को आप सिलेक्ट करोगे, ओके में क्लिक करोगे, ये हेयर हमारे यहाँ सिलेक्ट हो गया। इसमें आपको क्या करना है, एक कलर को फिल करना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में, जिसमें सॉलिड कलर, ये मैंने क्लिक कर लिया। यहाँ से मैं एक कलर को पिक कर रहा हूँ जिसका हैश कोड आप यहाँ पर देख पा रहे हैं two zero one C one B. Okay में क्लिक करोगे आप और इसके ब्लेंड मोड को आपको चेंज करना है कि नहीं करना, बिल्कुल करना है। यहाँ पर इसको हम करेंगे यहाँ पर कलर और इसके बाद यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है ब्लेंडिंग ऑप्शन, और यहाँ पर अंडरलाइंग लेयर में ये जो डार्क और लाइट आपका यहाँ पर ट्रायंगल है इसको हम यहाँ पर थोड़ा सा ड्रैग करेंगे। तो इसको मैंने ब्लैक पॉइंट को यहाँ पर ब्रेक किया और उसके बाद राइट साइड वाले ट्रायंगल को मैं ऐसे ड्रैग कर रहा हूँ यहाँ। तो इसको राउंड अबाउट 57% ले रहे हैं, इसको मैंने इतना लिया और इसको मैं ब्रेक करके यहाँ पर ऐसे ड्रैग कर रहा हूँ। तो इतना मैंने यहाँ पर ले लिया है। इसके बाद आपको ओके में क्लिक करना है। इसके बाद आप क्या करोगे, ये जो मुस्टैच का आपको एरिया दिख रहा है इसमें भी हम कलर को फिल करेंगे। तो अभी तक जो हमने यहाँ पर adjustment layer लिए हैं इनको हमने रीनेम नहीं किया है, तो इसको मैं रीनेम कर देता हूँ यहाँ। इसके बाद इसके मुस्टैच को हम यहाँ फिक्स करेंगे। तो सिलेक्ट मेनू में आपको जाना है, लोड सिलेक्शन, और यहाँ पर आप मुस्टैच ओके, यहाँ पर इसका सिलेक्शन एक्टिव हो गया है। आपको यहाँ पर क्लिक करना है सॉलिड कलर, ये कलर मैं यहाँ ले रहा हूँ two nine one E one B. Okay में क्लिक करेंगे आप और इसके ब्लेंड मोड को आपको करना है यहाँ पर कलर, ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पर डिफरेंस। और इसके बाद इसमें भी हम ब्लेंड if का यूज़ करेंगे। यहाँ पर राइट क्लिक करना है ब्लेंडिंग ऑप्शन, और यहाँ पर अंडरलाइंग लेयर में इसको ब्रेक कर रहा हूँ मैं ब्लैक पॉइंट को, और इसको हम थोड़ा सा ड्रैग करेंगे ऐसे। तो राउंड अबाउट 80 में ले रहा हूँ और ये जो वाइट पॉइंट है इसको भी मैं ड्रैग कर रहा हूँ यहाँ, इसको भी मैं यहाँ ब्रेक कर रहा हूँ। तो ये मैंने यहाँ पे इतना ले लिया। इसके बाद ओके में हम क्लिक करेंगे तो इतना काम हमारा हो गया। इसको भी मैं नाम दे देता हूँ यहाँ पर, तो इसको मैंने नाम दे दिया मुस्टैच। इसके बाद आपको क्या करना है, आईब्रोज। तो फिर से हम सिलेक्ट मेनू में जाएंगे, लोड सिलेक्शन, और यहाँ पर आपका आईब्रो इसको सिलेक्ट करना है। ओके में क्लिक किया आपने और वंस अगेन यहाँ पर आप क्लिक करेंगे क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में सॉलिड कलर, सेम एक डार्क शेड को हम यहाँ ले लेते हैं। ओके में क्लिक करेंगे और इसके ब्लेंड मोड को भी आपको चेंज करना है यहाँ कलर, और इसको भी हम यहाँ पर रीनेम कर देते हैं। और इसमें भी ब्लेंडिंग ऑप्शन में हम जाएंगे, डबल क्लिक कर रहा हूँ मैं यहाँ, और यहाँ पर अंडरलाइंग लेयर में ब्लैक पॉइंट को मैं 56 के मार्क तक लेके जा रहा हूँ यहाँ, इतना मैं ले गया 46। इसके बाद ऑल्ट की को मैं प्रेस कर रहा हूँ और इसको मैं ड्रैग कर रहा हूँ यहाँ, तो इसको राउंड अबाउट 91% ले रहा हूँ। अब ये वाइट ट्रायंगल को भी हम थोड़ा सा ड्रैग करेंगे, इसको थोड़ा सा हम ड्रैग करते हैं, तो हमें आईब्रो के ऊपर फोकस करना है। तो इतना मैंने ले लिया 208, 206 ले लेते हैं। इसको भी मैं यहाँ ब्रेक कर रहा हूँ और इसको भी हम थोड़ा ड्रैग करेंगे ऐसे। इसके बाद आपको ओके में क्लिक करना है। इसके बाद हमारा क्या सेक्शन बचा है, आईज का सेक्शन बचा है यहाँ, क्योंकि अभी पूरे आई के ऊपर आपने जो ये वाला adjustment layer लिया था फेस वाला, तो पूरे फेस का इफेक्ट आपके आईज के ऊपर आ रहा है, तो उसको सबसे पहले हमें यहाँ फिक्स करना है। तो हम क्या करेंगे, आई वाले सिलेक्शन को यहाँ पर लोड करेंगे, सिलेक्ट मेनू में आप जाएंगे, लोड सिलेक्शन, और यहाँ पर आई, ये आईज वाले चैनल को आपने सेलेक्ट कर लिया, ओके में क्लिक करना है। इसके बाद आप क्या करोगे, ये जो हमारा फेस वाला adjustment layer है इसको आप सेलेक्ट करो यहाँ पर, इसका लेयर मास्क थंबनेल आपका यहाँ सेलेक्ट है। इसमें आपको क्या करना है, ब्लैक कलर से फिल करना है। तो मेरा फोरग्राउंड कलर यहाँ पर क्या है, व्हाइट, बैकग्राउंड ब्लैक है। तो आपको क्या करना है, यदि बैकग्राउंड कलर आपका यहाँ पर ब्लैक है तो आपको क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल प्लस बैक स्पेस। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये व्हाइट कलर हो गया यहाँ पर। इस सिलेक्शन को मैं डीसिलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, वंस अगेन हम अपने टॉप लेयर में चलेंगे, आईब्रो वाले, इसको सिलेक्ट करना है। इसके बाद हम आयरिस वाले सिलेक्शन को यहाँ पर लोड करवाएंगे। फिर से आपको सिलेक्ट मेनू में जाना है, लोड सिलेक्शन, और यहाँ पर आयरिस, इसको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। आंखों के अंदर का जो एरिया है इसको मैंने सिंपली सिलेक्ट किया। इसके बाद हमको यहाँ पर क्लिक करना है क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में, जिसमें सॉलिड कलर, यहाँ से मैं एक शेड को ले लेता हूँ। ये देखने में अभी थोड़ा वियर्ड दिख रहा होगा। ओके में आपको क्लिक करना है, ब्लेंड मोड, यहाँ पर आप करोगे कलर, और इसकी ऑपेसिटी को मैं थोड़ा कम कर रहा हूँ, यहाँ 35% मैंने ले लिया। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको भी हम यहाँ पर नाम दे देते हैं। इसके बाद हमारा लिप्स, जिसके लिए फिर से हमें सेलेक्ट मेनू में जाना है, लिप्स का सिलेक्शन क्रिएट करना है, ओके, और इसमें हम थोड़ा सा रेडिश कलर को यहाँ पर डिफाइन करेंगे। तो यहाँ पर मैं फिर से क्लिक कर रहा हूँ क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में सॉलिड कलर, इसमें क्लिक करते इसका डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो ये कलर मैंने यहाँ डिफाइन कर लिया, इसका हैश कोड आप देख पा रहे हैं B F three C three C. Okay में क्लिक करोगे, ब्लेंड मोड, कलर, इसकी ऑपेसिटी को हम देखते हैं कितना करना है, मेरे ख्याल से 50 में ठीक आना चाहिए। इसके बाद इसको भी हम यहाँ रीनेम कर देते हैं और यहाँ पर राइट क्लिक करना है, ब्लेंडिंग ऑप्शन, और ये जो अंडरलाइंग लेयर है इसमें मैं थोड़ा सा इसको ड्रैग कर रहा हूँ यहाँ। इसमें आपको फोकस करना है लिप्स के ऊपर, शेडो पार्ट और हाईलाइट वाले एरिया में। इसको मैं यहाँ ब्रेक कर रहा हूँ, इतना मैंने यहाँ ले लिया इसको 85 95, और ये जो वाइट वाला हमारा है इसको भी हम देखते हैं यहाँ, इसको भी मैं ब्रेक कर रहा हूँ, ऑल्ट की प्रेस कर रहा हूँ यहाँ, ओके में क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो स्टिक का कलर है इसको भी हम थोड़ा सा यहाँ पर रिफाइन कर देते हैं। तो आपको क्या करना है, वंस अगेन सेलेक्ट मेनू में आप जाएंगे, लोड सिलेक्शन, यहाँ पर आपको फुल स्टिक है, स्टिक ब्लैक और स्टिक वाइट, वाइट वाले को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, ओके में क्लिक करेंगे तो ये वाइट एरिया हमारे यहाँ डिफाइन हो गया। यहाँ पर आपको क्लिक करना है क्रिएट न्यू फिल और यहाँ पर सॉलिड कलर, यहाँ से आप एक कलर को ऐसा डिफाइन कर सकते हैं। ओके में क्लिक करोगे, ब्लेंड मोड, कलर।
कलर को थोड़ा सा और वाइट करते हैं हम यहाँ। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको भी हम नाम दे देते हैं। अब ये जो ब्लैक एरिया है, ब्लैक पार्ट है स्टिक का, उसको भी हम यहाँ लोड कर रहे हैं। सिलेक्ट मेनू में आपको जाना है, लोड सिलेक्शन, और यहाँ पर स्टिक ब्लैक पार्ट ओके में क्लिक करोगे, ये ब्लैक पार्ट हमारा एक्टिव हो गया। फिर से यहाँ पर क्लिक करना है क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में सॉलिड कलर, और यहाँ से ब्लैक कलर हम डिफाइन कर रहे हैं, ओके में क्लिक करना है, ब्लेंड मोड आपका कलर होगा और इसको भी हम यहाँ नाम दे देते हैं। तो ये इमेज हमारे यहाँ पर colorize हो चुकी है। इसके बाद आपको अभी यहाँ पर फर्दर ट्वीकिंग करनी है। अभी ये पूरा काम हमारे यहाँ डन नहीं हुआ है। आपको क्या करना है यहाँ पर, अब जैसे आप यहाँ पर इस इमेज को मैं यहाँ जूम करता हूँ, ये हमें यहाँ पे जो फेस का मैंने सिलेक्शन क्रिएट किया है, ये बहुत ही शार्प एजेस मुझे यहाँ दिख रहे हैं। तो इसको फिक्स करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल है, फेस वाले adjustment layer को आप सिलेक्ट करो। यहाँ पर कहाँ पर है, ये हमारा फेस वाला adjustment layer है। फेस वाले adjustment layer को सिलेक्ट करने के बाद आप इसका जो लेयर मास्क थंबनेल है इसको आप सिलेक्ट करोगे यहाँ पर। इसके बाद आपको क्या करना है, फिल्टर मेनू में आपको जाना है, ब्लर गॉशियन ब्लर, इसमें क्लिक करते ही इसका डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका प्रीव्यू दिखाएगा। बहुत ही माइनर सा डिफरेंस है। इस इमेज को मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ यहाँ, इसको हम थोड़ा जूम आउट करते हैं। अब ये फेदर की वैल्यू को आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर ये हमारा जो एज है वो यहाँ पर क्या हो रहा है, सॉफ्ट हो रहा है। तो राउंड अबाउट मैं यहाँ पर 36% ले रहा हूँ, ओके में क्लिक करेंगे तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो मास्क है, ऑल्ट की को मैं यहाँ प्रेस कर रहा हूँ तो ये मास्क आप यहाँ पर देख पा रहे हैं टोटली फेदर हो गया यहाँ पर। फिर से मैं ऑल्ट की प्रेस करके लेयर मास्क थंबनेल के ऊपर यहाँ क्लिक कर रहा हूँ तो ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये बहुत ही अच्छे से यहाँ पर ब्लेंड हो गया। इसके बाद जितना भी हमारे यहाँ पे एरिया है, जैसे हैंड का एरिया है, इसको मैं सिंपली यहाँ सिलेक्ट कर रहा हूँ। फिल्टर मेनू में आपको जाना है, गॉशियन ब्लर, जो लास्ट हमने कमांड चलाया था यहाँ पर क्लिक कर रहे हैं तो ये भी ब्लर हो गया यहाँ पर। इसके बाद ये जो हमारा बैकग्राउंड है, इस बैकग्राउंड को भी हम थोड़ा सा ब्लर करेंगे यहाँ। तो बैकग्राउंड वाले लेयर के लेयर मास्क थंबनेल को आपको सेलेक्ट करना है, फिल्टर मेनू में आप जाएंगे, ब्लर गॉशियन ब्लर, तो इसको भी हम थोड़ा ब्लर कर रहे हैं यहाँ, ओके में क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, अब छोटा सा यहाँ पर ट्विकिंग करनी है हमें। जैसे ये जो नोज का एरिया है, आईज का एरिया है, आपने देखा होगा आईज में यहाँ पर थोड़ा रेड एरिया होता है हमारा, तो यहाँ पर आपको थोड़ा रेडनेस लाना है। जैसे चीक्स हो गए आपके यहाँ, तो यहाँ पर नोज के पास, तो इनको यहाँ पर डिफाइन करने के लिए आप क्या कर सकते हो, सिंपल ये जो हमारा स्टिक ब्लैक पार्ट वाला जो लेयर है इसको सिलेक्ट करोगे और यहाँ पर एक न्यू ब्लैंक लेयर लेना है आपको, और सिंपल ब्रश टूल आप एक्टिव करेंगे। यहाँ पर टूल पैलेट में आप जाओगे, ब्रश टूल को एक्टिव करना है, इमेज को जूम कर लो कंट्रोल प्लस प्लस की मदद से, या स्क्रॉलर से हम कैसे जूम कर सकते हैं मैंने पीछे ही बताया था स्टार्टिंग में। कलर को आप यहाँ डिफाइन कर लो, यहाँ मैं क्लिक कर रहा हूँ सेट फोरग्राउंड कलर, ये कलर मैंने ऐसा ले लिया। यहाँ ब्रश की हार्डनेस को हम थोड़ा सा कम करेंगे, यहाँ 17% में ले रहा हूँ, और ब्रश के साइज को हम थोड़ा और छोटा करेंगे, यहाँ इतना मैंने ले लिया। सिंपल सा मैंने यहाँ पर ऐसे ड्रॉ किया इसको हल्का सा, ये जो एरिया है हमारा, इसका फिल्टर मेनू में आपको जाना है, ब्लर गॉशियन ब्लर, जैसे मैं रेडियस कम कर रहा हूँ, ये आंखों में आप देख पा रहे हैं यहाँ रेडनेस ऐड हो रहा है। तो फोर पिक्सल्स का मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, फोर पॉइंट टू, ओके में क्लिक करना है। यहाँ पर भी मेरे को ऐड करना है, तो इसके लिए मैं एक और लेयर लूँगा यहाँ पर और यहाँ पर सिंपल सा एक स्ट्रोक ले रहा हूँ रैंडमली। ये मैंने एक स्ट्रोक ले लिया। फिल्टर मेनू में आप जाएंगे, गॉसियन ब्लर, तो ये यहाँ पर हो गया। इसके बाद ये दोनों लेयर को मैं यहाँ सिलेक्ट कर रहा हूँ, कंट्रोल ई करेंगे यहाँ और इसको मैं नाम दे देता हूँ। इतना काम हो गया आपका। फिर जैसे ये नोज का सेक्शन हो गया आपका, तो यहाँ पर भी आप क्या करेंगे, ऐसा सिंपली वो रेड कलर से यहाँ पर हल्का सा ब्रश के स्ट्रोक को लोगे, लेकिन एक न्यू लेयर लोगे। फिर जैसे आपका ईयर हो गया यहाँ पर कानों में, यहाँ पर जो एरिया होता है आपका ऐसा, तो यहाँ पर आप हल्का सा लेकर यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। फिर आपका चीक का एरिया है, तो यहाँ पर जैसे सिंपल मैंने एक लेयर लिया, ब्रश के साइज को मैं यहाँ बड़ा कर रहा हूँ, इतना मैंने लिया। इसके बाद आपको क्या करना है, फिल्टर मेनू में आप जाएंगे, ब्लर, गॉसियन ब्लर। अब यहाँ रेडियस हमें बढ़ाना पड़ेगा, तो ये जो मैंने साइज़ लिया था काफ़ी बड़ा है, इसको हम अंडू करते हैं यहाँ। ब्रश के साइज़ को मैं थोड़ा छोटा कर रहा हूँ यहाँ, क्योंकि फेदर देने के बाद ये जो रेड कलर है वो फैलेगा, इतना मैं ले रहा हूँ यहाँ। इसके बाद हम फिल्टर मेनू में जा रहे हैं, ब्लर, गॉसियन ब्लर। अब यहाँ थोड़ा सा हम तो राउंड अबाउट में ट्वेंटी परसेंट लेके देखता हूँ, इतना मैंने ले लिया। ओके में क्लिक करेंगे तो ये आप देख पा रहे हैं हल्का सा यहाँ पर ऐड हो गया है ये। कंट्रोल टी कर लो आप, इसको थोड़ा सा आप स्केल कर सकते हैं ऐसा, ये आप यहाँ डिफरेंस देख रहे होंगे। और इसकी ओपेसिटी को आप थोड़ा कम कर सकते हैं, सेवेंटी फाइव परसेंट हम ले रहे हैं। इसको भी आप रीनेम कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा हम color grading कर देते हैं। तो सिंपल हमें क्या करना है, इन सारे लेयर्स का मैं एक स्नैपशॉट यहाँ पर लेने वाला हूँ। तो कीबोर्ड में कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट ई आप यहाँ प्रेस करेंगे, इसको हम एक नाम दे देते हैं। इसके बाद आप क्या करोगे, फिल्टर मेनू में जाएंगे और यहाँ पर इसमें आप शार्पन में अनशार्प मास्क यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको कितनी शार्पनेस चाहिए उसके अकॉर्डिंग इस वैल्यू को मैं कम करता हूँ यहाँ। ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कितना डिटेल निकल रहा है हमारा। तो अमाउंट मैं हंड्रेड ले रहा हूँ, रेडियस टू, ओके में क्लिक करेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे क्रिएट न्यू फिल और adjustment layer वाले आइकन में वाइब्रेंस, जिसमें वाइब्रेंस की वैल्यू को मैं थोड़ा बढ़ा रहा हूँ, फिफ्टी से एट्टी परसेंट के बीच में सेवेंटी परसेंट ले रहे हैं। इसके बाद आपको यहाँ क्लिक करना है वन सेकेंड, और यहाँ पर हम फोटो फिल्टर, फोटो फिल्टर में क्लिक करते हैं इसका डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें फिल्टर्स में यहाँ पर वार्म फिल्टर दिखा रहा है। तो यहाँ पर जो भी डिफॉल्ट है वार्म फिल्टर एटी फाइव, और इसके बाद हम यहाँ पर फिर से क्लिक करेंगे और यहाँ पर कलर लुकअप यहाँ क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पर थ्री डी लट फाइल में बाजू में यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर सॉफ्ट वार्मिंग लुक ये मैंने ले लिया। और इसके ब्लेंड मोड को हम यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करके देखते हैं। तो इसको मैं यहाँ पर कलर में रख रहा हूँ और इसकी ऑपेसिटी को मैं यहाँ फिफ्टी परसेंट ले रहा हूँ, फिल की ऑपेसिटी जो है फिल की वैल्यू। और इसके बाद एक और adjustment layer मैं लूंगा, वंस अगेन यहाँ मैं क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर कलर लुकअप और यहाँ से एक कलर को मैं पिक कर रहा हूँ।
सो फ्रेंड्स, आज हमने photoshop में ब्लैक एंड वाइट इमेज को colorize करने की पूरी टेक्निक, पूरा प्रोसेस देखा। यदि ये tutorial आपको यूजफुल लगा, आपके काम का लगा, तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you friends for watching my video.